ये खबर है छत्तीसगढ़ की। आज महिलाएं हर क्षेत्र में कार्य कर आत्मनिर्भर हो रही है। अपने घर की आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए घर पर ही कपड़ा, अगरबत्ती सहित अन्य वस्तुओं को तैयार कर घर की आर्थिक स्थिति को मजबूत करने में अपनी भागीदारी निभा रही है। लूम मशीन में कपड़ा तैयार कर आत्मनिर्भर हो रही है। शासन स्तर पर चलाई जा रही विभिन्न योजनाओं से महिलाओं को काफी संबल मिल रहा है। धमतरी जिले के चारों ब्लॉक में कई समूह संचालित है, जहां महिलाएं कार्य कर रही है। कुरूद ब्लॉक के नारी स्थिति मल्टी एक्टिविटी सेंटर में भी महिलाएं कई रचनात्मक कार्य कर रही हैं और अपनी आर्थिक स्थिति मजबूत कर रही हैं। धमतरी कलेक्टर पीएस एल्मा महिला समूहों को आत्मनिर्भर और उनके आय का एक पुख्ता जरिया बनाने लगातार कोशिश कर रहे हैं। इन्हीं कोशिशों के बीच आज वे कुरुद के नारी स्थित मल्टी एक्टिविटी सेंटर पहुंचे। इस दौरान कलेक्टर ने समूह की महिलाओं से चर्चा कर उन्हें हथकरघा एवं ग्लैंगी यूनिट स्वयं संचालित करने प्रोत्साहन किया, जिससे वे आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर और सशक्त बन सके। साथ ही कलेक्टर ने मुख्य कार्यपालन अधिकारी जनपद पंचायत कुरूद को निर्देशित किया, वे महिला समूहों को आत्मनिर्भर बनाने एक बेहतरीन और विस्तृत कार्य योजना बनाएं। नारी स्थित इस केंद्र में कच्चे माल की उपलब्धता, मार्केटिंग स्टाफ पंजिका सही तरीके से संधारण करने के निर्देश दिए। इस केंद्र में खादी ग्रामोद्योग और आजीविका मिशन के अभिसरण से समूह की महिलाओं के लिए 50 नंग मशीन स्थापित कर उन्हें हथकरघा लगा चलाने में पारंगत किया गया है।